Hello guys, how are you? I hope you are good and welcome back to my YouTube channel super education. So guys, आज की वीडियो में हम GK 100 क्वेश्चंस की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए पार्ट थर्ड को डिस्कस करने वाले हैं। पार्ट वन और टू को हम पिछली वीडियोस में पढ़ चुके हैं, तो चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किसका वजन अधिक है? निम्न में से किसका वजन अधिक है ये आपको बताना है। चूहे का, कुत्ता का, बिल्ली का या फिर गधा का। आंसर करेंगे जल्दी से, आंसर क्या होगा, किसका वजन अधिक है? सो गाइस, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, गधा। गधा का वजन सबसे अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है ये आपको बताना है। कमल, कुमुद, गेंदा या फिर गुलाब। आंसर करेंगे जल्दी से। भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? आंसर करेंगे जल्दी से। सो गाइस, इसका राइट आंसर होगा option number A, Bharat. Bharat का राष्ट्रीय फूल क्या है? कमल। कमल भारत का राष्ट्रीय पुष्प है। यह पवित्र पुष्प है और इसका प्राचीन भारत की कला और गाथाओं में विशेष स्थान है। कमल का प्राचीन भारत की कला और गाथाओं में विशेष स्थान है। यह अति प्राचीन काल से भारतीय संस्कृति का मांगलिक प्रतीक रहा है। भारत पेड़ पौधों से भरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका eighteen number question, L B W शब्द किस खेल से संबंधित है? एल बी डब्ल्यू शब्द किस खेल से संबंधित है? टेनिस, हॉकी, फुटबॉल या फिर क्रिकेट। आंसर करेंगे गाइस जल्दी से, एल बी डब्ल्यू किस खेल से संबंधित है? सो गाइस, इसका राइट आंसर होगा option number D, cricket. Next question, answer करते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है, अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित हैं ये आपको बताना है। मेहराबाद में, हैदराबाद में, औरंगाबाद में या फिर इलाहाबाद में। आंसर करेंगे जल्दी से गाइस, अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? सो गाइस, इसका राइट आंसर होगा option number C, Aurangabad. Ajanta की गुफाएं महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में हैं। अजंता गुफाएं सन उन्नीस सौ तिरासी से यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल घोषित हैं। और गाइस, आप देख सकते हो कि ये है अजंता की गुफाएं, Ajanta's caves. Next question, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। शिशु बकरियों को क्या कहते हैं? शिशु बकरियों को क्या कहते हैं ये आपको बताना है। किटन, कव, काल्फ या फिर किड। आंसर करेंगे गाइस जल्दी से, शिशु बकरियों को क्या कहते हैं? सो गाइस इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, किड। शिशु बकरियों को किड कहते हैं। Next question twenty one number question है आपकी स्क्रीन पर। विश्व की आबादी में भारत का स्थान क्या है? विश्व की आबादी में भारत का स्थान आपको बताना है। चार, तीन, एक या फिर दो। आंसर करेंगे गाइस जल्दी से, विश्व की आबादी में भारत का स्थान क्या है? सो गाइस इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, दो। विश्व की आबादी में भारत का स्थान क्या है? दो। विश्व में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश कौन सा है? चीन है। इसकी कुल संख्या करीब 141 करोड़ है। जनसंख्या के मामले में चीन पहले स्थान पर और दूसरे स्थान पर है भारत। भारत कौन से स्थान पर है? दूसरे स्थान पर, जबकि अमेरिका तीसरे स्थान पर है। Next question twenty two number question है आपकी स्क्रीन पर। नासा कहाँ स्थित है? नासा कहाँ स्थित है ये आपको बताना है। जापान में, संयुक्त राज्य अमेरिका में, भारत में या फिर इंग्लैंड में। आंसर करेंगे जल्दी से, नासा कहाँ स्थित है? सो गाइस इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, संयुक्त राज्य अमेरिका में। नासा कहाँ स्थित है? संयुक्त राज्य अमेरिका में। नासा का काम भविष्य में अंतरिक्ष अन्वेषण, वैज्ञानिक खोज और एरोनॉटिक्स संशोधन को बढ़ाना है। नासा चांद और मंगल पर कई मिशन को भेज चुका है। इसका कार्यालय वाशिंगटन डीसी मौजूद है। Next question twenty three number question है आपकी स्क्रीन पर। डॉक्टर निम्न में से निपटता है। डॉक्टर निम्न में से निपटता है, निवेशक से, छात्र से, ड्राइवर से या फिर रोगी से। डॉक्टर इनमें से किससे निपटता है? सो गाइस इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, रोगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर सभी को ज़्यादा से ज़्यादा पता होगा। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। निम्न में से क्या एक अच्छी आदत नहीं है? निम्न में से क्या एक अच्छी आदत नहीं है? नहीं पूछा है कौन सी आदत अच्छी नहीं है। स्वस्थ आहार खाना, दैनिक व्यायाम, नाखून चबाना या फिर स्कूल के नियमों का पालन। तो गाइस इसका राइट आंसर करेंगे जल्दी से।
गाइस इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, नाखून चबाना। नाखून चबाना एक अच्छी आदत नहीं है, बाकी स्वस्थ आहार खाना, दैनिक व्यायाम और स्कूल के नियमों का पालन, ये तीनों ही अच्छी आदत है, इसलिए ये गलत हो जाएंगी। और नाखून चबाना एक अच्छी आदत नहीं है, इसलिए ये राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि नहीं पूछा है यहाँ पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। निम्न में से सबसे महंगा क्या है? निम्न में से सबसे महंगा क्या है ये आपको बताना है। लोहा, शीशा, चांदी या फिर सोना। आंसर करेंगे जल्दी से। निम्न में से सबसे महंगा क्या है? सो गाइस इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सोना। सोना सबसे महंगा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। समान आकार की निम्नलिखित चीज़ों में सबसे भारी चीज़ कौन सी है? समान आकार की निम्नलिखित चीज़ों में सबसे भारी चीज़ कौन सी है ये आपको बताना है। लोहा, जल, प्लास्टिक या फिर लकड़ी। आंसर करेंगे जल्दी से। इसका राइट आंसर होगा गाइस ऑप्शन नंबर ए, लोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है। उस बल का क्या नाम है जो हर चीज़ को पृथ्वी की तरफ खींचता है? उस बल का नाम बताना है आपको जो हर चीज़ को किसकी तरफ खींचता है? पृथ्वी की तरफ यानी कि धरती की तरफ खींचता है। गुरुत्वाकर्षण बल, घर्षण, अभिकेंद्री बल या फिर जड़त्व। आंसर करेंगे गाइस जल्दी से। उस बल का नाम बताइए जो हर चीज़ को पृथ्वी की तरफ खींचता है। सो गाइस इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, गुरुत्वाकर्षण बल। ऐसा कौन सा बल है जो हर चीज़ को पृथ्वी की तरफ खींचता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, गुरुत्वाकर्षण बल। गुरुत्वाकर्षण वह बल है जो सौरमंडल में सूर्य अन्य ग्रहों को बांधे रखता है, सूर्य और अन्य ग्रहों को बांधे रखता है। यही वो ताकत है जो हमें और हर चीज़ को धरती की सतह से बांधे रखती है या फिर धरती के केंद्र की तरफ खींचती है। तो guys next question, next question है आपकी स्क्रीन पर। छोड़ी हुई सांस में कौन सी गैस मौजूद है? छोड़ी हुई सांस में कौन सी गैस कौन सी गैस मौजूद है ये आपको बताना है। कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन या फिर नाइट्रोजन। आंसर करेंगे जल्दी से। छोड़ी हुई सांस में कौन सी गैस मौजूद है? सो गाइस इसका राइट आंसर होगा option number A, carbon dioxide. Next question, ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, नारियल के पेड़ किस जलवायु में उगते हैं? नारियल के पेड़ किस जलवायु में उगते हैं ये आपको बताना है। गर्म जलवायु में, ठंडी जलवायु में, बरसाती जलवायु में या फिर हर जलवायु में, ये आपको बताना है। नारियल के पेड़ किस जलवायु में उगते हैं? सो गाइस इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, गर्म जलवायु में। नारियल के पेड़ किस जलवायु में उगते हैं? गर्म जलवायु में। आप ये देख सकते हैं, ये है नारियल का पेड़। और गाइस नारियल की खेती के लिए उष्ण और उपोष्ण जलवायु सबसे उपयुक्त होती है। इसकी खेती के लिए ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। और ये किस जलवायु में उगते हैं? गर्म जलवायु में उगते हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर थर्टी नंबर क्वेश्चन। कुत्ता जानवरों के किस वर्ग में आता है? ये आपको बताना है। कुत्ता जानवरों के किस वर्ग में आता है? मक्खी, मछली, थलचर या फिर स्तनपायी। आंसर करेंगे जल्दी से, कुत्ता जानवरों के किस वर्ग में आता है? सो गाइज इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, स्तनपायी। कुत्ता जानवरों के स्तनपायी वर्ग में आता है। सो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और वीडियो आपको कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करें। चैनल पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर लें, ताकि मेरे चैनल पर जो भी वीडियोस डलें वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें। तो चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।